Hello guys, once again welcome back to my YouTube channel. आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग जो नया बना हुआ है, और साथ ही बात होगी यूपी TGT PGT 2022 के EXAM DATE के बारे में। इसके अलावा जो हायर असिस्टेंट प्रोफेसर का फॉर्म भरा गया था और उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के तरफ से जो परीक्षा कराई जानी थी, अब वो परीक्षा की कौन कराएगा, और ये शिक्षा सेवा आयोग नया कराएगा या फिर उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग ही कराएगा, इन सब के बारे में आज हम बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग के बारे में। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अब जो है माध्यमिक शिक्षा और बेसिक का जो अभी तक जो व्यवस्था थी वो बेसिक यानी प्राइमरी के शिक्षकों की नियुक्ति जो है की परीक्षा जो है पीएनपी के माध्यम से कराई जाती थी, और जो अड़सठ हज़ार में बहुत बदनाम हुई थी संस्था। और TGT PGT का चयन जो है आपका माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड कराता था एलनगंज में जो है। इसके अलावा एलटी ग्रेड और जीआईसी का चयन जो है लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश कराता था। और उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के लिए जैसे असिस्टेंट प्रोफेसर हो गए महाविद्यालयों में, इसके लिए परीक्षा जो है उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग कराता था। लेकिन अब इन सबको मिला करके इंटीग्रेटेड, इंटीग्रेटेड एक आयोग बनाया जाएगा जो सभी शिक्षकों की भर्ती करेगा, तो उसका नाम हो जाएगा उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग। अब इसमें जो है ये मुख्यतः जो है तीन प्रकार के शिक्षकों का चयन करेगा। तो इसको जो है ग्रुप ए, बी और सी या क ख ग कह लें, क ख ग। तो क ख ग में का वाले में आपका हायर वाले आ जाएंगे और खा वाले में आपका हो जाएंगे, खा वाले में आपके हो जाएंगे TGT, PGT और एलटी ग्रेड यानी माध्यमिक वाले हो जाएंगे सभी। और सी में आपके हो जाएंगे बेसिक में, तो बेसिक के प्रिंसिपल भी हो गए, जूनियर एडेड हाई स्कूल वाले भी इसी में आएंगे। तो अब इनका एग्ज़ाम पैटर्न, अब दोस्तों है तो ये एक बहुत अच्छी बात की अब जो है एक ही जगह पर केवल शिक्षा के लिए एक आयोग बनाया गया। इससे जो है अगर ईमानदारी से किया जाएगा तो एक रूपता आएगी एग्ज़ाम पैटर्न में और जल्दी जल्दी भर्तियां कंप्लीट होंगी। लेकिन अगर ये आयोग यूपी ट्रिपल एस सी यानी अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड लखनऊ की तरह कार्य करने लग गया तो सभी भर्तियों को उलझा कर रख देगा और एक भी भर्ती समय से कंप्लीट नहीं हो पाएगी। तो ये एक से इसके नुकसान भी है।
लेकिन अगर जो है ईमानदारी पूर्वक किया गया तो सभी भर्तियां बहुत जल्द पूरी होंगी। अब EXAM DATE के बारे में बात करें, यूपी TGT PGT EXAM की बात करें तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता हो, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में अभी जो है सदस्यों का अभाव है और सरकार नए सदस्यों को नियुक्त भी नहीं कर रही। मतलब कहीं ना कहीं सरकार की मंशा है कि TGT PGT EXAM को उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से ही कराए, इसलिए अभी तक सरकार उसमें माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में सदस्यों की नियुक्ति नहीं कर रही है। और जो देखने में आ रहा है, नए आयोग का गठन अप्रैल तक हो जाएगा। तो अगर अप्रैल तक नए आयोग का गठन होता है और फरवरी में आपका निकाय चुनाव है, तो इसके बाद ही जो है परीक्षा होने की संभावना है। लेकिन फिर भी आप लोग मेहनत करके करते रहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो दौर चल रहा है ये प्रतियोगी छात्रों के लिए बहुत कठिन दौर है। फिर भी आप धैर्य बनाए रखिए और निश्चित रूप से 2023 का साल जो है शिक्षक भर्ती के लिए जाना जाएगा। बहुत सारे शिक्षक भर्तियां आएंगी और उम्मीद करते हैं कि आपका जो है इस बार चयन हो जाए। हायर के एग्ज़ाम की बात करें दोस्तों, तो हायर का एग्ज़ाम भी अभी तक कोई EXAM DATE डिक्लेयर नहीं हुई है और संभवतः इसके पीछे यही एक रीज़न है कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा आयोग अब हायर का भी एग्ज़ाम कराएगा। तो निश्चित रूप से जो समय मिला है उसका भरपूर उपयोग कीजिए और मेहनत लगा, मेहनत के साथ मन लगाकर पढ़ाई कीजिए। निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। धन्यवाद।